Hello everyone, welcome back to A A online solution. आज इस वीडियो में हम आपको साइंस का इम्पोर्टेंट सब्जेक्टिव क्वेश्चन बताने वाले हूँ और इसमें टोटल मैं चार क्वेश्चन बताऊंगा और ये टोटल ये फिजिक्स का सवाल होगा, ठीक है ना। तो बहुत इंपॉर्टेंट सवाल, अगर आपको ये चारों सवाल याद है तो अच्छी बात है, नहीं याद है तो आप इसको नोट कर लीजिएगा। और पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, इस आईडी से मुझे फॉलो कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, ठीक है ना। तो चलिए मैं देखता हूँ, सबसे पहला सवाल है, उम्मीद है कि सवाल आपको याद होगा, प्रकाश का अपवर्तन क्या होता है, इसके नियमों को लिखना है, ठीक है ना। देखिए प्रकाश के अपवर्तन, इसके नियम जानते हैं, इसके दो नियम। प्रकाश का अपवर्तन का डेफिनेशन आपको पता है, है ना, इसके नियम जानते हैं, इसके कौन कौन नियम है। तो पहला नियम यहाँ पे दिख रहा है, दूसरा नियम ये है। पहला है कि आपतित किरण, अपवर्तित किरण तथा आपतन बिंदु पर अभिलंब तीनों एक ही तल में होते हैं। आपतित किरण, अपवर्तित किरण तथा आपतन बिंदु पर जो अभिलंब होता है वो तीनों एक ही तल पे होता है। दूसरा है, जब एक ही रंग की प्रकाश किरण किन्हीं दो माध्यम के सीमा तल पर तिरछी आपतित होती है तो आपतन कोण की ज्या यानी कि साइन आई और अपवर्तन कोण की ज्या यानी कि साइन are का अनुपात जो है स्थिर होता है। इस स्थिरांक को पहले माध्यम के सापेक्ष दूसरे माध्यम का अपवर्तनांक कहते हैं। इसे आमतौर पर वन एंड टू यानी कि पहले माध्यम के सापेक्ष दूसरे माध्यम, है ना, इस तरह से दर्शाया जाता है और इसको स्नेल का नियम भी कहते हैं। इस तरह से मैंने आपको बताया है, उम्मीद है आपको याद होगा। प्रकाश का अपवर्तन का डेफिनेशन यहाँ पे शायद छूट गया, आप इसको नोट कर लेना। ओके, तो ये है आपका इंग्लिश वाला सवाल, ये पहला रूल है, ओके, और ये दूसरा रूल है, इसको नोट कर लेना इंग्लिश वाले। चलिए दूसरा सवाल है आपका, पानी में डूबी हुई लकड़ी मुड़ी हुई प्रतीत होती क्यों? देखिए जब पानी में लकड़ी का एक सीधा टुकड़ा डुबाया जाता है, यानी कि ये बाल्टी है और ये ऐसे डुबाते हैं तिरछा, तो प्रकाश के अपवर्तन के कारण वह मुड़ा हुआ लगता है ना। हम जब बाल्टी में देखते हैं कोई लकड़ी डुबा हुआ है तो हमको तिरछा मालूम होता है, क्यों? प्रकाश की किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाती है। सघन माध्यम से, चूँकि मेरा यहाँ पे आँख है, हम हम देख रहे हैं, रियल में मुड़ी हुई नहीं है, हमको लग रहा है कि मुड़ा हुआ मालूम हो रहा हमको, तो मतलब मेरे आँख पे फोटो बन रहा है, इसका मतलब क्या है कि मेरे आँख पे फोटो बन रहा कि ये मुड़ा हुआ प्रतीत हो रहा। इसका मतलब किरण जो रे जो किरण है ये पानी से निकल के हवा में जा रहा है ना। जो किरण है, जो लाइट हमारे आँख में पड़ रहा है, जिसके माध्यम से हमको दिख रहा कि ये छड़ जो है मुड़ा हुआ है, लकड़ी जो है मुड़ा हुआ है। इसका मतलब जो किरण है, जो ये क्या है, ये जो पानी भरा हुआ है ना, इसको बोला गया सघन माध्यम, है ना, और ये जो है इसको बोला गया विरल माध्यम। तो सघन माध्यम से पानी निकल के विरल माध्यम जा रहा, रोशनी लाइट सघन से विरल में जा रहा, तो प्रकाश की किरणें सघन माध्यम से विरल माध्यम आती है। वैसे ही लंब से दूर जैसे ही आती है ना, मेरे आंख में जैसी इससे जैसी पार होती है ना, हवा में आती है तो लंब से दूर भाग जाती है। क्या होता है, लंब से दूर भाग जाती है, लंब से दूर हट जाती है, जिसके कारण लकड़ी का टुकड़ा मुड़ा हुआ मालूम होता है। अगर आप सीधा जाने इस तरह जानते हैं कि अगर अगर पर ये, ये हमारा लंब है ना, अगर हवा से जाएंगे प्रकाश की ओर तो हवा से लाइट, ये लाइट है ना, ये क्या है, ये जो सिल्ली, ये मान लीजिए सिल्ली कांच का, ठीक है ना, और ये कांच के सिल्ली दिख रहा, अगर इससे ये अगर बाहर से हम अगर प्रकाश ले जाएं, ये जो हवा है ना डेंस विरल माध्यम है, विरल, इससे प्रकाश ले जाएंगे तो प्रकाश को सीधा जाना चाहिए था इस तरह से, लेकिन हवा से जैसी यानी कि विरल से सघन में जाता है तो लंबवत की ओर मुड़ जाता है, लंबवत की ओर, लंब की ओर मुड़ जाता है। तो जस्ट इसका उल्टा, अगर पानी से यानी कि जो डेंस है, है ना, जो सघन है, सघन से विरल जाएगा तो लंबवत की ओर दूर भा, दूर भागेगा। तो इसी कारण जो है हमको प्रकाश की किरणें, लकड़ी के जो टुकड़ा है ना, वो हमको मुड़ा हुआ मालूम होता है। इंग्लिश के इसका नोट कर लेना, इंग्लिश में इसका जो आंसर है। आगे सवाल है फ्लेमिंग के दक्षिण हस्त नियम क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट है। फ्लेमिंग के दक्षिण हस्त नियम ये है कि अपने दाहिने हाथ की तर्जनी माध्य, तर्जनी और माध्यमा और अंगूठा, यानी कि तीन फिंगर जो है, तर्जनी उंगली जो अंगूठा के बगल में है, माध्यमा कौन हो गया जो तर्जनी के बगल में है, और जो अंगूठा, वो तीनों को फैलाएंगे, लंबवत फैलाएंगे ना, इस प्रकार एक दूसरे को लंब मतलब एक दूसरे को परपेंडिकुलर के हिसाब से फैलाएंगे। यदि तर तो क्या होता है, तर्जनी चुंबकीय क्षेत्र की दिशा की ओर संकेत करती है, तर्जनी जो है, जो, जो तर्जनी होगा वो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा की ओर संकेत करेगी, और जो अंगूठा होगा वो गति की दिशा को संकेत करेगा, और जो माध्यम है, जो माध्यम फिंगर है, वो चालक में प्रेरित विद्युत धारा की दिशा दर्शाती है। अगर ऐसा होता है तो ये फ्लेमिंग के दक्षिण हस्त नियम है। फ्लेमिंग के दक्षिण हस्त नियम बोलता है कि अगर हाथ को इस तरह से फैलाते हैं तीनों उंगलियों को, तो तीनों उंगलियां इस प्रकार दर्शाती है। जो जो माध्यम होता है, जो माध्यम उंगली होती है वो विद्युत धारा को दर्शाती है, जो तर्जनी होता है चुंबकीय क्षेत्र को दर्शाती है, और जो अंगूठा है वो चालक की गति की दिशा दर्शाती है। तो ये फ्लेमिंग के दाएं हस्त दक्षिण हस्त नियम है। ओके, इंग्लिश वाला स्टूडेंट इसको नोट कर लेना। तो ये सवाल मुझे उम्मीद है कि आपको याद होगा, याद नहीं तो नोट कर लीजिएगा और इसको याद भी कर लीजिएगा। अगला है, विद्युत बल्ब में निष्क्रिय गैस क्यों भरते हैं? विद्युत बल्ब में जो हम लोग निष्क्रिय गैस भरते हैं क्यों? निष्क्रिय गैस मतलब जैसे आर्गन भर देते हैं, नाइट्रोजन भी भरा जाता है, है ना। विद्युत बल्ब में टंगस्टन के फिलामेंट से हवा माध्यम में विद्युत धारा प्रवाहित की जाए तो यह हवा के ऑक्सीजन से ऑक्सीकृत होकर भंगुर हो जाएगा। यदि इसका मतलब यह हो रहा कि यदि विद्युत बल्ब में हवा ना, मतलब निष्क्रिय गैस ना भरी जाए, मतलब जो जैसे जो हवा है ना, जो नॉर्मल जो हवा है, अगर वैसे ही रहा जाए, अगर वैसे ही रखा जाए, मान लीजिए कि हवा छोड़ दीजिए, मान लीजिए कि भंग ऐसे ही टंगस्टन ले लीजिए, मान लीजिए कि बल्ब नहीं है, एक ऐसी टंगस्टन ले लीजिए और यहाँ से विद्युत धारा प्रवाहित करेंगे, खुला में, पूरा खुला में हवा में है, अगर इसमें विद्युत धारा प्रवाहित करेंगे तो ये भंगुर होकर टूट जाएगा, है ना, टूट जाएगा, जल रोशनी नहीं दे पाएगा, टंगस्टन जो है रोशनी नहीं दे पाएगा। क्यों? क्योंकि ऑक्सीजन से ऑक्सीकृत होकर भंगुर हो जाता है और टूट जाएगा। तो इसके लिए ऑक्सीजन इसको ना मिले, ऑक्सीजन मिलेगा तो भंगुर हो जाएगा फिलामेंट, है ना। तो इसको ऑक्सीजन ना मिले तो बल्ब के अंदर लगाते हैं और बल्ब के अंदर जो भी हवा जो है ना गैस, उसको निकाल लेते हैं और निष्क्रिय गैस लगाते हैं। निष्क्रिय गैस मतलब जैसे आर्गन, निष्क्रिय गैस का मतलब हुआ जो गैस किसी से क्रिया नहीं करती है, है ना, किसी से, जैसे, जैसे कि आर्गन किसी से क्रिया नहीं करती है तो आर्गन गैस इसमें भर दी जाती है। तो आर्गन गैस भर देंगे तो किसी से क्रिया नहीं करेगा ये, है ना। तो फिलामेंट को टूटने से बचाने के लिए कांच के बल्ब के अंदर हवा को निकालकर निष्क्रिय गैस भर दी जाती है। निम्न गैसों को निम्न दाब पर भरा जाता है, मतलब नॉर्मल टेम्परेचर पे, नॉर्मल प्रेशर पे भरा जाता है, जिससे कि संवहन द्वारा हानि न्यूनतम हो, मतलब हानि ना हो, इसीलिए। समझ आ गया क्यों हम लोग विद्युत बल्ब में विद्युत बल्ब जो इस्तेमाल करते हैं, अब तो आ गया एलईडी बल्ब आ गया ना, जो विद्युत बल्ब जो पीला टाइप का बल्ब होता है ना, जो बड़ा बड़ा पीला टाइप का जो पहले यूज होता था घर में, अब बहुत कम यूज होता है, अब तो एलईडी हो गया छोटा छोटा। तो जो विद्युत बल्ब होता है उसके अंदर निष्क्रिय गैस भर दिया जाता है। अगर निष्क्रिय गैस नहीं भरेंगे तो वो फिलामेंट टूट जाएगा, क्योंकि ऑक्सीजन से अभिक्रिया कर लेगा, है ना, ऑक्सीजन से अभिक्रिया करेगा तो भंगुर हो जाएगा, टूट जाएगा। इसीलिए उसको गैस से निका-, हवा निकालते हैं और निष्क्रिय गैस भरते हैं, ताकि कोई गैस उससे क्रिया ही ना करे, निष्क्रिय गैस में क्रिया ही नहीं करेगा। तो ये रहा इंग्लिश का सवाल, इसको नोट कर लेना। और आज के लिए इतना ही काफ़ी है, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। पहली बार आ रहे तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना। That's all, thank you everyone, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।